पहले जो चोरियाँ होती थीं उन्हें रोकने के लिए इंसानों ने ताला बनाया। आप हर जगह अपने घर में, मकान में, तिजोरी में हर जगह ताला लगाकर रखते हैं, लेकिन अब चोरी का तरीका बदल चुका है। इसलिए आज हम आपको इस रिपोर्ट के जरिए सावधान करना चाहते हैं।
ये देश का वो इलाका है जो खूबसूरत अरावली से घिरा हुआ है, लेकिन अभी ये वो इलाका है जो देश में cyber crime के हॉटस्पॉट के नाम से जाना जाता है। क्यों मेवात cyber crime का हॉटस्पॉट बना? हम Aaj Tak की टीम जब मेवात में ट्रैवल करेंगे, आपसे उन लोगों से जुड़वाएंगे जो cyber crime की इस दुनिया में खुद ये काम कर चुके हैं। तो आप जब इस चीज से जुड़े तो इसके बारे में लोगों ने, किसी ने आपको बताया था, वो आपके ही गांव के थे या बाहर के कोई लोग थे जो इसके बारे में आपको बताए?
नहीं सर, ये आपस में जैसे रहते हैं वो एक दूसरे को बता देते हैं, साथ के बंदे रहते हैं जैसे ऐसे ही पता पड़ जाता है, जैसे साथ में रहते हैं तो बता देते हैं।
हाँ। ज्यादातर जो लोग इससे जुड़ते चले गए, क्या वो आपके ही उम्र के हैं या फिर और भी बच्चे हैं, स्कूल के हैं, या फिर एज ग्रुप क्या है, मतलब उनकी?
जी, एज ग्रुप इसमें बच्चे भी हैं और ज़्यादातर युवा लड़के हैं सारे।
जो फंसते हैं वो कैसे लोग होते हैं? अगर सम, मतलब हम बोल सकते हैं कि जो लोग हैं जो फंस जाते हैं इन चीज़ों में, वो ज़्यादातर कैसे लोग होते हैं जो इस चीज़ों में फंसते हैं?
ज़्यादातर लोग यही आधी सी उम्र के होते हैं, कुछ ज़्यादातर बूढ़े आदमियों को ही फंसाते हैं, जैसे ज़्यादा एज के होते हैं ना, युवा लड़के तो कोई फंसता नहीं है, ज़्यादा एज वाले को ही फंसाते हैं जैसे।
तो जब नंबर मिलती है तो क्या पहले से आप लोगों को पता होता है कि ये इसी एज ग्रुप का नंबर है, या फिर आप लोग ऐसे ही ऐसे ही लगाते रहते हो तुक्का इक्का?
जी, वो एक ऐप्स होता है, उस पर हम लगाते हैं, सीरियल लगाते हैं, उससे सीरियल आता है, जैसे केरला का सीरियल लगा लिया, कर्नाटक का लगा लिया, यूपी का लगा लिया, दिल्ली का लगा लिया, उससे आते हैं। फिर उसमें व्हाट्सएप पे फोटो चेक करते हैं। पहले हम जैसे ये ऐप होती हैं, फेसबुक हुई, इंस्टाग्राम हुई, या या वो बहुत सारी ऐप चल रही है, तो उस पे से उससे चैटिंग करते थे, फिर उसको व्हाट्सएप पे लाते थे, व्हाट्सएप पे चैट करते थे, फिर उसको इस तरह करते थे, उससे वीडियो कॉलिंग करते, उसको गंदी वीडियो दिखाते थे, तो सामने वाला भी अपने हाँ, तो उसके बाद में उसको फिर ब्लैकमेल करके उससे पैसे लेते थे।
ये एक्सटॉर्शन है ये वाला। तो ये लगभग कितना टाइम लगता है, क्योंकि एक दिन में तो लोग मानते नहीं होंगे, तो एक एक किरदार पे कितना समय आप लोग बिताते हो?
नहीं जी, ऐसे जैसे बहुत सारे होते हैं, जैसे एकदम में हम चैट कर रहे हैं दस बारह लड़कों को, तो एक एक आध ना एक आध तो फंसी रह, फंसी जाता है डेली।
जिससे आप लोग कॉल करते हो या फिर जो चीज़ें आप इस्तेमाल करते हो, इतना तो आप लोगों को पता होगा कि पुलिस ट्रैक करती है, है ना?
हाँ जी।
तो इससे बचने के लिए आप लोग क्या क्या करते हो?
जी, एक तो फ़ोन फ्रॉड रहता है, अपने नाम रही सिम भी फ्रॉड रहती है, अकाउंट भी फ्रॉड रहते हैं।
और ये फोन आते कहाँ से? ये आधार कार्ड आते कहाँ? तो यहाँ से तो नहीं आते, यहाँ पे तो ज़्यादातर आधार कार्ड मिलती नहीं होंगी, तो आती कहाँ से?
आधार कार्ड वाधार कार्ड तो ऑनलाइन ले लेते हैं गूगल पर से।
गूगल से आधार कार्ड मिल जाती है?
वो बहुत से घनी है, आधार कार्ड पैन कार्ड मिल जाते हैं, और बाकी ये फ़ोन वोन वगैरह मिल जाते हैं, सिम भी मिल जाती है सब।
कहाँ से आते हैं सिम?
सिम तो इधर से ही आती है, बंगाल से, इधर से ही आती हैं ज़्यादातर।
बंगाल असम।
हाँ, बंगाल आसाम से।
देखिए आप लोग तो जैसे लड़के हो, लड़कियों की आवाज़ में बात कैसे हो जाती है?
हाँ जी, एक तो ब्लूटूथ रहती है, बाकियों की कुछ की आवाज़ ही रहती है,
कुछ की खुद की आवाज़ें रहती है, तो टैलेंट है एक।
की आवाज़ ही रहती है कुछ की। हाँ, और खुद जिनके नहीं है तो एयरफोन वगैरह ब्लूटूथ है, उनसे कर लेते हैं। कि क्योंकि ना तो सिम नाम है, ना फ़ोन नाम है, ना अकाउंट नाम, इसलिए डर नहीं रहता। हाँ, अगर कोई डर रहता था तो सिम को तोड़ देते थे, फ़ोन को तोड़ देते थे।
राजस्थान से कुछ लोग बग आए थे उसी राजस्थान भरतपुर डिस्ट्रिक्ट से।
कहाँ से? राजस्थान से। ठीक है।
तो उसी टाइम चला था ये, जिस टाइम कोविड का सिस्टम था।
तब से शुरू हुआ था।
हाँ, तब से यहाँ शुरू हुआ था। तो उनके साथ में ही दस पाँच बच्चों ने ये क्राइम किया था। जो भी वो देते थे सिम वगैरह फ़ोन वोन जो भी, वो उस चीज़ के पैसे ले लेते।
लॉकडाउन लगा था, लॉकडाउन में ये सभी बच्चे लोग घर पे आ गए थे, जहाँ बाहर काम कर रहे थे वहाँ से। घर पे आने के बाद तो इनकी यारी रिश्तेदारी के कुछ लड़के जो करते थे गलत काम।
कहाँ से आए थे ये लोग?
ये राजस्थान से, कोई राजस्थान से आया, कोई यूपी से आया, जैसा किसी का कोई था लाइजन, ये लोग आ गए तो उनके साथ में मिलके ये भी करने लगे। करने लगे तो फिर यहाँ पे इनके नाम आ गए, पुलिस के, पुलिस आने लगी यहाँ पे। अब मान के चलो दो चार लोगों को उठाया।
सामने एक महिला थी, उन महिला ने कहा कि हमें बहुत ज़रूरी बात करनी है आपसे और वीडियो कॉल करनी है, बहुत ज़रूरी काम है आपसे। जब हमने अपने केबिन के अंदर वो कॉल उठाया तो सामने जो महिला थी वो पहले उन्होंने तकरीबन 30 सेकंड आराम से बात करी, उसके बाद वो निर्वस्त्र हो गई। अगले दिन लेकिन हमारे को सुबह फ़ोन आया कि मैं जो है एक पुलिस क्राइम ब्रांच से बोल रहा हूँ, जो कि जो ऐसे सेक्स के जो रैकेट्स हैं उनके खिलाफ काम करते हैं और आपकी कंप्लेंट आई है कि आप इसमें इन्वॉल्व हैं। वीडियो कॉल आती है तो आप दूसरे का भी फोटो क्लिक कर लेते हैं, वीडियो बना सकते हैं। तो वीडियो बन के हमारे पास वही वीडियो वापस आया कि जैसे स्क्रीनशॉट होता है, जैसे स्क्रीन रिकॉर्डिंग होती है, तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग होके हमारे पास आ गया कि जी इस महिला ने कंप्लेंट किया है कि उसको हम हमने फोर्स किया कुछ करने के लिए।
जैसे स्क्रीन रिकॉर्ड हाँ स्क्रीन रिकॉर्डिंग हो गई पूरी।
फिर दिन में एक फ़ोन आता है एक जर्नलिस्ट करके कि मैं एक जर्नलिस्ट बोल रहा हूँ, मेरे को आपका नंबर मिला है इस पुलिस फलाना पुलिस वाले से और आपका जो वीडियो है वो हम ये आप समझ लो वायरल हो जाएगा, आप ये पचास हज़ार रुपये हम आपको आपको अकाउंट भेज रहे हैं, उसमें आप पचास हज़ार रुपये डाल दीजिए और इस मैटर को रफा दफा कर दीजिए।
अब अब जो भी आप कहिए, हमने उसमें पचास हज़ार रुपये डाल दिए। जैसे ही उनको पता लगा हमने पचास हज़ार रुपये डाल दिए, फिर शाम को फिर फ़ोन आता है कि जी ऐसा है, अब इसमें ना ये वीडियो आपका फैल चुका है, पाँच छः लोग इन्वॉल्व हो गए हैं इसमें और और अब पैसे ज़्यादा देने पड़ेंगे।
तो आपको समझ में आ गया होगा। आज ये जो ग्राउंड रिपोर्ट हमने आपको दिखाई है सिर्फ ये बताने के लिए कि Cyber Crime एक बहुत गंभीर मसला है और हमारे देश में बड़ी संख्या में लोग अब Cyber Crime के शिकार हो रहे हैं। और ये लोग ऐसे हैं जो आपको आपके खिलाफ नकली एफआईआर भी बनाकर दे देंगे, आपके खिलाफ नकली दस्तावेज भी बनाकर दे देंगे, आपके नकली अपॉइंटमेंट लेटर बनाकर दे सकते हैं। ये वहां पर कुछ भी कर सकते हैं और ये सारे लोग सिर्फ टेक्नोलॉजी के आधार पर देश के लोगों को ठग रहे हैं, देश के लोगों को लूट रहे हैं। हर रोज नया नया आइडिया लेकर आते हैं, किसी को नौकरी देने के नाम पर लूटते हैं, किसी को कहते हैं कि तुम्हारी लॉटरी निकल आई है, किसी को कहते हैं कि अगर आपको नौकरी चाहिए तो हम आपकी नौकरी लगवा सकते हैं, किसी को लोन देने के नाम पर। तो तैयार रहिए, आपके पास किसी भी अननोन कॉल से कोई भी मसले पर फोन आ सकता है। उसमें आपके लिए अच्छी खबर भी हो सकती है, बुरी खबर भी हो सकती है। और फिर उसके बाद वो आपके सारे डिटेल्स लेना चाहेंगे, आपके बैंक अकाउंट्स लेना चाहेंगे, आपके पासवर्ड्स लेना चाहेंगे, आपका आधार कार्ड मांगेंगे, आपका बैंक अकाउंट का डिटेल मांगेंगे। और जब आप उनसे बात करेंगे तो बड़े कन्विंसिंग लगेंगे, आपको वाकई ऐसा लगेगा कि आप किसी पुलिस अफसर से बात कर रहे हैं, आप किसी कस्टम अधिकारी से बात कर रहे हैं या किसी भी बड़े वरिष्ठ अफसर से बात कर रहे हैं। आप झांसे में आ जाएंगे, या तो आप झांसे में आएंगे और या आप बुरी तरह से डर जाएंगे। आपको कहा जाएगा कि यह बात अपने परिवार को भी मत बताइएगा, आपसे कहा जाएगा कि आप पुलिस में मत जाइएगा, किसी और को मत बताइएगा, नहीं तो आपका केस खराब हो जाएगा, या अगर आपका कोई वीडियो है तो वो सार्वजनिक कर दिया जाएगा। आज हमारी आपको सलाह यह है कि अगर आपके पास ऐसा कोई भी फोन आता है, पहली बात तो शुरू में ही आपको क्रॉस चेक करना चाहिए, किसी से भी इस बारे में बात नहीं करनी चाहिए। और अगर आप फंस चुके हैं और किसी ने आपको लूट लिया है, ठग लिया है, तो एक मिनट भी बर्बाद मत कीजिए, तुरंत अपने पास के पुलिस स्टेशन में जाइए। आजकल हर राज्य में पुलिस विभाग के पास अपना आ, Cyber Crime का अपना एक अलग विभाग होता है। आप वहां पर फोन करिए और तुरंत अपने साथ जो भी कुछ हुआ है उसे रिपोर्ट करिए, बजाय इसके कि आप लगातार ऐसे लोगों को धीरे धीरे किश्तों में पैसा देते हुए चले जाएं। हमारी नजर रहेगी साइबर क्राइम्स पर आगे भी, और हम आगे भी आपको इसी तरह नई जानकारी देकर आपको अपडेट करते रहेंगे, सावधान करते रहेंगे, सुरक्षित बनाते रहेंगे।